So good morning everyone and I welcome you all to Saurabh Pandey UPSC YouTube channel के अंदर। अगर आप सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ज़रूर से जुड़ें इस चैनल से, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से करें। So let's start and discuss the topics. देखो, सिविल uh, सर्विस की जब हम तैयारी करते हैं या आईएएस एग्जाम की तैयारी करते हैं, उसमें currentaffaris का जो अप्रोच हो that is totally different. अगर आप किसी और एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं वहाँ पे currentaffaris का जो डिमांड है that is different, वो हमें समझना पड़ेगा। 5am series में भी देखोगे तो we focus on advance current affairs and यहाँ पे भी एडवांस currentaffaris जो टॉपिक्स हैं वो आपके कवर्ड होते हैं, इश्यूज खास तौर से और उससे रिलेटेड जो आपका सब्जेक्ट नॉलेज है that has to be expanded. So today we are going to discuss these topics. Like first is section 132 of income tax. इसमें एक दो आर्गूमेंट लेकर चलेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा टेक्निकल है, तो ये पॉलिटी के कंटेक्स्ट में इसको डिस्कस करेंगे। डेप्ट एंड वर्सेस डेवलपमेंट, बहुत अच्छा आर्टिकल है ये, और ये इकोनॉमी के अंदर इसको लेकर चलेंगे। Although we can also link it with polity, financial management part, ये भी जीएस पेपर 2 और 3 दोनों में हो सकता है, मेंस की बात किया जाए। डिटेल्ड एग्रीमेंट विथ उल्फा, और इसमें इसके प्रोविजंस मैंने जैसे कहा था कि आएंगे। इंटरनल सिक्योरिटी एक अच्छा टॉपिक अगर आप देखोगे तो that is there in GS paper 3, तो वहाँ पे आ जाएगा। Upskilling rural youth, this topic is this topic is related with employment part, इसको भी हम इकोनॉमी सेक्शन के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। 6 स्पेस मिशन इन 2024, ये टॉपिक आपका बन जाता है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टॉपिक है। और फिर जो मेंस क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ that will be there. So question देख लो, आज का जो क्वेश्चन है 10 मार्क्स का क्वेश्चन है और आपको लिखना है, 10 मार्क्स का ये क्वेश्चन है। Fiscal consolidation without debt management will not contribute to development, discuss. बहुत सोचना पड़ेगा और लिखना पड़ेगा, और इस पर मैं डिस्कशन भी आपसे करूँगा। लाइक ऋण प्रबंधन के बिना राजकोषीय समेकन विकास में योगदान नहीं देगा, चर्चा करें। बहुत सोच के लिखना पड़ेगा, थिंकिंग अच्छी डेवलप करनी पड़ेगी। और क्वेश्चन भी जो मैंने आपके फ्रेम किया है और एडिटोरियल का आर्टिकल है उस पर बेस्ड ये प्रश्न है, तो इसको लिखने की हैबिट डालना पड़ेगा। कोई क्वेरी है तो आप मुझे इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, कॉल नहीं करना है, अभी फ़िलहाल मैं रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ, और जल्द से जल्द मैं आप सभी का रिप्लाई कर दूंगा। तो ये नंबर पे आपको मैसेज करना है, कॉल नहीं करना है। अगेन अगर आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे Saurabh Pandey U P S C dot com इस पर जाना है, या फिर Saurabh Pandey CSE app download करना है। फिलहाल के लिए कल से एग्रीकल्चर ऑप्शनल की क्लासेस जो कि 28 ऑलरेडी शेड्यूल्ड है शुरू हो जाएंगी, तो अच्छा तरीका, मतलब अच्छा एक पास आपके पास अपॉर्चुनिटी है, तो इसमें इसको मिस नहीं करना है। आज के लिए 20% ऑफ का ऑफ का ऑफर एक्टिव रहेगा। इसके बाद ये मेंटरशिप प्रोग्राम बिल्कुल मिस नहीं करना है, ये भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें भी 20% ऑफ है अगर आप देखें।
तो ये है एग्रीकल्चर ऑप्शनल, ये आपको पाँच तारीख से, मतलब कल, ये ऑलरेडी अगर आप देखें तो आज क्या है, आज चार तारीख है, कल से एक्टिव हो जाएगा फिफ्थ से। तो सारी क्लासेस आप देखेंगे तो ऑलरेडी उसमें लगभग अट्ठाईस क्लासेस अपलोडेड हैं, बाकी भी अपलोड हो जाएंगी। तो ये आप लोग ज़रूर से इस ऑप्शनल को गो थ्रू हो जाएं और इसको मिस नहीं करना है अगेन, ठीक है। तो आज के लिए ट्वेंटी परसेंट ऑफ रहेगा आपका इस ऑप्शनल के लिए। इसके बाद फिर क्लासेस शुरू हो जाएंगी अपना जो भी है। अगर आप बाद में भी करते हैं तो जो क्लासेस हैं उनको आप एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन एक शेड्यूल्ड क्लास है उसको एक प्लान तरीके से अगर आपको करना है तो आपको कल से ज्वाइन कर सकते हैं। So let's start with this first topic, IT searches a form of extra constitutional power. अब इसमें देखो इन्होंने अपना ओपिनियन दिया हुआ है, बट हम इतने ओपिनियंस में नहीं जाएंगे, एक आर्गूमेंट है उसको लेकर चलेंगे। और ये एक टॉपिक है, इसको हम पॉलिटी सेक्शन के अंदर we can include it under polity section, polity section के अंदर वी कैन इंक्लूड इट। तो यहाँ पे देखो, एक तो इन्होंने जो एक केस की बात की है, that is justice K S Puttaswamy case है, जिसमें कहा गया है कि फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी की बात की गई। मतलब, मतलब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या हाईलाइट किया गया है कि they have highlighted right to privacy. जो राइट टू प्राइवेसी है ये, ये एक संवैधानिक राइट है, ये एक संवैधानिक राइट है, फंडामेंटल राइट है। अब जैसे आईटी सर्चेज होती हैं, जो इनकम टैक्स से रिलेटेड सर्चेज होती हैं, जैसे इसमें स्पेशल पावर आपका सेक्शन वन थ्री टू के तहत आपका रहता है इनकम टैक्स। तो इसमें बहुत ज़्यादा पावर कोई भी पर्सन को मतलब फोर्स करके अगर ऐसा लगता है कि जो इस पर्सन के पास प्रॉपर्टीज़ हैं that is more than the income and all, तो रेड की जा सकती है, गुड्स लिए जा सकते हैं। यह भी पॉसिबिलिटी है कि उस पर्सन को, जैसे आपने एक मूवी देखी होगी रेड में, तो उसमें उसी जगह पे सब लोगों को रोक के और वहाँ प्रॉपर जो रेड कंडक्ट की जा सकती है, और उसका टाइम ड्यूरेशन ऐसा कोई फिक्स्ड नहीं है, एक स्पेशल परमिशन के बाद से वो रेड काफ़ी हद तक, काफ़ी समय तक चल सकती है, डिपेंडिंग अपॉन। जैसे एक मूवी बनी, अगर आप देखेंगे अजय देवगन है, उसमें रेड मूवी है, तो उसमें काफ़ी समय तक वो रेड चलती भी है। तो ऐसे कई केसेस इंडियन हिस्ट्री में हुए भी हैं, मतलब देखे जाएँ। लेकिन फ़िलहाल के लिए ये कहा गया कि जैसे अब इसमें यही है कि जैसे ये जो ऐसा पावर दिया गया है अंडर सेक्शन वन थ्री टू, और एक तरफ आपका प्राइवेसी पार्ट है, तो क्या ज़्यादा प्रोमिनेंट है, क्या इंपॉर्टेंट है, तो यहाँ पे कौन डिसाइड करेगा। मान लो ऐसे भी केसेस हो सकते हैं कि किसी कोई जो पर्सन है उसके पास कुछ भी ना हो और बहुत समय तक वो एक, मान लो दस दिन तक रेड चल रही है, चल रही है, चल रही है, दस दिन तक वहीं एक आ, सारे पूरे फैमिली मेम्बर्स और वो सारे एक घर के अंदर मौजूद हैं और they are not allowed to move outside, और बहुत सारी चीज़ें उनकी जो प्राइवेट एस्पेक्ट है उस चीज़ को भी एक्सप्लोर करना, सर्च करना, तो कहीं ना कहीं जो right to privacy that will also be affected. तो इस चीज़ को किस तरीके से डिसाइड किया जाए, मतलब ऑल्दो जो रीज़न है, जो भी रीज़न अथॉरिटीज़ के द्वारा दी जाती हैं उस चीज़ पे बिलीव करना, लाइक जैसे मान लो कोई भी पर्सन कहता है मेरे पास एक्स अमाउंट है, अथॉरिटीज़ के अकॉर्डिंग इसके पास हंड्रेड एक्स अमाउंट है, अब इस किसकी बात पे बिलीव करना, ऑल्दो अथॉरिटीज़ के पास अगर कोई प्रूफ है तो they can carry out the search.
ऑपरेशंस एंड ऑल जो है वो आपके कैरी आउट किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे लाइक कोर्ट जो है they they have to look into the reason, जो भी रीजंस हाईलाइट किए गए हैं। अगर मान लो प्रॉपर रीज़न नहीं है और सर्च कंडक्ट किया गया तो court can also give the verdict और court can take the decision. ये भी एक पॉसिबिलिटी आपकी जो है बनी रहती है। तो एक तरफ देखो यहाँ पे कई चीज़ें हैं, जैसे एक इनकम टैक्स के तहत एक जो पावर आपका दिया गया है सेक्शन 132 के तहत, सेक्शन 132 का जो पावर दिया गया। दूसरा एक जो मोरल स्टैंडर्ड्स हैं जो ऑफिसर्स और इन सबको फॉलो करना है। तीसरा अथॉरिटीज़ के द्वारा जो रीजनिंग दी गई है, इन चीज़ों को बैलेंस करके प्रोसीड करना है। कौन ज़्यादा प्रोमिनेंट है इसमें, देखो इन्होंने ओपिनियन तो यही दिया कि right to privacy has to be more prominent, और इसमें कई सारे जजमेंट्स दिए हैं, बट ये थोड़ा सा एक लॉजिक लेकर हमें चलना है कि there are many dimensions related with it, like चाहे आर्टिकल वन, चाहे वो सेक्शन 132 हो ऑफ इनकम टैक्स एक्ट या मोरल स्टैंडर्ड्स हो the officers need to follow, जो रीजंस दिए गए हैं बाय द अथॉरिटीज़ और जो राइट टू प्राइवेसी है ऑफ द इंडिविजुअल, तो इन सब चीज़ों को बैलेंस करके जो है वो प्रोसीड करना। अब इसमें जब आप पूरे आर्टिकल को अगर आप रीड करते हो तो उस, उसमें उन्होंने बहुत ज़्यादा आर्गूमेंट्स दिए हैं और अपने ओपिनियंस को जो है वो सामने रखा है। जैसे मैंने आपको हमेशा कहा है कि बहुत सारे ओपिनियन से कैरिड अवे नहीं रखना, हमें एक थोड़े बहुत argument exam point of view से लेकर चलना है। तो यहाँ पे जो इवन द वारंट है for an income tax search, ये प्रॉपर एप्लीकेशन ऑफ माइंड पर बेस्ड जो है वो होना चाहिए, एंड उसके लिए आपका जुडिशियल रिव्यू ऑफकोर्स अवेलेबल है। जुडिशियल रिव्यू का मतलब है कि क्योंकि देखो अगर कहीं भी आईटी सर्च होता है so it is an executive, ये क्या है, एक एग्जीक्यूटिव एक्शन है, और एग्जीक्यूटिव एक्शन के प्रति भी जुडिशियल रिव्यू, मतलब जुडिशरी इसको रिव्यू कर सकती है, जुडिशियल रिव्यू आपका अवेलेबल है। तो there is this case also. And ये ये भी कहा गया कि कहीं कहीं ना कहीं <clears throat> ये भी कहा गया कि there can be an extra constitutional power, extra constitutional power like जो कि एग्जीक्यूटिव के पास है in the form of income tax searches, उस पर लिमिटेशन लगाना चाहिए। एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल पावर मतलब जो भी संवैधानिक बॉडीज़ हैं uh, उनके बियॉन्ड सर्टन जो पावर्स असाइंड है। And the right to privacy बात किया जाए, it's a fundamental right, fundamental rights को हमारा संविधान बहुत अधिक प्रा, जो प्रायोरिटी है वो दिया गया है। इवन कोई लॉ अगर किसी तरीके से फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है तो उस लॉ को नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया जा सकता है as per article 13 of the constitution. तो इसको बैलेंस करके हमें देखना है, तो इसको कैसे जो है बैलेंस किया जा सकता है। तो इस पूरे जो डिस्कशन है उस डिस्कशन में अगर आप देखो जो चर्चा इसमें हाईलाइटेड है, तो एक एक चीज़ तो जो हाईलाइट की गई है इस सेक्शन के तहत, सेक्शन 132 ऑफ जुडिश मतलब इनकम टैक्स, जो इनकम टैक्स एक्ट है इसके तहत, तो इसके कई सारे डायमेंशंस जो मन के अंदर हमें रखना है। तो एक डायमेंशन तो जैसे ये खुद इसका जो सेक्शन 132 है इस डायमेंशन को है जो पावर प्रोवाइड करता है कि सर्च और ये सब इजीली कैरी आउट किया जा सकता है। प्लस ये जो पावर है ये कहीं ना कहीं extra, extra constitutional power provide कर रही है। It also provide extra constitutional power. Extra constitutional power किसके पास? एग्जीक्यूटिव के पास एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल पावर प्रोवाइड हो रही है। फिर एक तरफ आपका राइट टू प्राइवेसी आ जाती है। राइट टू प्राइवेसी जो है that is also a fundamental right, तो एक एंगल ये भी आ जाता है। फिर एक एंगल आपका मोरल स्टैंडर्ड्स आ जाता है, that has to be followed. फिर इसके बेसिस पे जो भी रीजनिंग प्रोवाइड की जाती है बाय द अथॉरिटी, रिस्पेक्टिव जो अथॉरिटीज़ हैं उनके द्वारा जो रीजनिंग प्रोवाइड की जाती है। तो ये कई ऐसे डायमेंशंस हैं। जब भी ऐसी स्थिति मान लो केस स्टडी आती है तो उन केस स्टडी में सारे डायमेंशंस जो है हमको ध्यान में रखना। और एक एंगल और भी आ जाता है कि कोर्ट को क्या है कि इसको बैलेंस करने के लिए एक जो ऑप्शन आ जाता है वो है judicial review. Judicial review basically क्या है? जुडिशियल रिव्यू की जो भी एक्शन एग्जीक्यूटिव के द्वारा लिया गया है that action will be under the purview of the judiciary. Judiciary उस एक्शन को रिव्यू कर सकती है। ये, ये एक एंगल आ जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, ये बहुत अच्छा आर्टिकल है, डिस्प्यूट ऑफ इंडियाज डेप्ट बर्डन। ये एक अच्छा टॉपिक बन जाता है और इस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। ये टॉपिक आ जाता है इकोनॉमी का, it's a economy related topic. में थोड़ा सा मैं आपको कंटेक्स्ट दे देता हूँ और उसके बाद जो भी इसमें डिस्कशन है that we can we can again we can discuss on it. देखो पहली चीज़ तो क्या है कि when you talk about the debt, जैसे मान लो if you talk about the debt, debt की अगर हम बात करते हैं तो डेट क्या होता है, एक तो एक इंटरनल मार्केट के अंदर डेट हो सकता है और एक मतलब इंटरनली हम उधारी ले सकते हैं। जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट खास तौर से सेंटर एक तरफ आती है, एक तरफ स्टेट आती है, तो ज़्यादातर जो पावर है डेट का वो सेंटर के पास होती है। आप एक्सटर्नल लेवल पे भी उधारी ले सकते हैं दूसरे देशों से, और जैसे मान लो जैसे वर्ल्ड बैंक से पैसा ले लिया, एक ही आ गया, या मान लो इन आईएमएफ से पैसा ले लिया, या मान लो कोई दूसरी बाहर की फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस है उनसे पैसा ले लिया। तो ये चीज़ें, ये सब चीज़ें क्या है, ये बेसिकली देश के डेट में ऐड करती है। अब अगर सपोज़ ये जो डेट है, इस डेट को आप आ, लेते हो, जैसे सपोज़ करो हंड्रेड करोड़ रुपीस लिए गए, एक एग्जांपल है, बहुत ज़्यादा अमाउंट में लिया जाता है। अब ये जो हंड्रेड करोड़ रुपीस हैं, इसका महीने का इंटरेस्ट रेट एक एग्जांपल लेते हैं, मान लो सपोज़ करो वन करोड़ जो है इसका इंटरेस्ट रेट है, तो आपका वन करोड़ रुपीस तो आपको इंटरेस्ट देना है। अब आप ये देखो कि आपका जो खर्चा है वो खर्चा मात्र, मान लो एक एग्जांपल लेते हैं, फिफ्टीन लाख रुपीज़ ही आपका खर्चा है एजुकेशन पे। तो यहाँ पे एक बड़ी अजीब सी स्थिति आ जाती है कि खासतौर से डेवलपिंग देश अपने डेवलपमेंट नीड्स को पूरा करने के लिए उधारी तो लेते हैं, उस उधारी को पूरा करने के लिए जो इंटरेस्ट रेट वो पे कर रहे हैं that is more than the amount जो हेल्थ और एजुकेशन पे खर्चा कर रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हम समझते हैं कि जब लाइक वी कीप थिंकिंग कि अच्छा जो हम मार्केट से पैसा उठाएँ और उसे हम मान लो इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्चा कर दें, या मान लो ऐसी स्थिति आए कि अगर हम जैसे एक एक कहा भी जाता है कि डेट सस्टेनेबिलिटी का एक कंसेप्ट है, there is this concept called as debt sustainability. तो डेट सस्टेनेबिलिटी के कंसेप्ट में क्या कहा जाता है, यहाँ दो चीज़ देखी जाती है, एक है इंटरेस्ट रेट, एक तरफ आपका क्या आता है इंटरेस्ट रेट आता है, दूसरी तरफ आपका आता है ग्रोथ रेट, ग्रोथ रेट दूसरी तरफ आता है। जैसे मान लो कि अगर आपने सौ रुपये उधारी लिया, अब सौ रुपये जब आपने उधारी लेके पैसा लगाया तो आपको इंटरेस्ट रेट मान लो दस परसेंट लग रहा है, बट उस सौ रुपये को उधारी लेके जो आपने इन्वेस्ट किया उससे आपकी कमाई बारह, आ, मतलब बारह परसेंट कमाई है, मतलब आपकी कमाई एक सौ बारह रुपये हो गई और जो उधारी आपको लग रही है वो दस रु-, आ, उधारी का इंटरेस्ट रेट है वो दस रुपये ही है, तो आप दो, दो रुपये का फ़ायदा है। तो जब आपका ग्रोथ रेट, मतलब जब आपका growth rate is more than the interest rate, तो ये डेट सस्टेनेबल कहलाता है। डेट ये जो है ये सस्टेनेबल कहीं ना कहीं आपका हो जाता है। अब यहाँ पे क्या है कि सपोज कि जनरली देखो बहुत अच्छा एक आर्गूमेंट है कि आपका जैसे इंडिया के कंटेक्स्ट में देखा जाए, इंडिया के कंटेक्स्ट में आपका टैक्स कलेक्शन अच्छा इंप्रूव हो रहा है। अब ये टैक्स कलेक्शन अगर हम, अ, मान लो ये टैक्स कलेक्शन आपका बढ़िया हो रहा है, अब इस टैक्स कलेक्शन में को आप क्या कर रहे हो, सब्सिडीज़ में और फ्रीबीज़ में, अ, ये है ना, ये फ्री वो फ्री देने का आजकल ट्रेंड जो चल गया है, ये सब में हम अगर खर्च कर रहे हैं तो इससे क्या होगा कि जो भी पैसा आपने इकट्ठा किया है उसको आप इन सब में लगा रहे हो। It is not invested in education और हेल्थ। इसमें इन्वेस्ट करने के लिए जो पैसा आपने उधारी ले रखा है वो पैसा इसमें लगा रहे हो। तो यहाँ पे ज़रूरी क्या है कि हमें बेटर फिस्कल कंसोलिडेशन करने की ज़रूरत है, और उस बेटर फिस्कल कंसोलिडेशन में सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि हम इस डेट को मैनेज कैसे करें, और जैसे अगर हमें इसे सस्टेनेबल बनाना है तो ऐसे जगह पे पैसा खर्च करना है जिससे कि, आ, आपका जो ग्रोथ रेट है that growth rate is better in comparison to the जो भी आपको इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग आपको ध्यान में रखना। अब देखो इसमें आर्टिकल की बात करें तो Indian government debt would be hundred percent of the GDP under the adverse circumstances. Hundred percent मतलब अगर हमारी जीडीपी, जीडीपी का मतलब जो भी हमारी मतलब जैसे इकोनॉमी है, उस इकोनॉमी के अंदर, इकोनॉमी के अंदर जो भी प्रो, प्रोडक्ट्स और गुड्स और सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं उसकी जो मॉनेटरी वैल्यू है, मॉनेटरी वैल्यू जो आपकी गुड्स एंड सर्विसेज की है, आ, उसी को हम जीडीपी बोलते हैं। तो अगर आपकी मान लो सौ रुपये की जीडीपी है तो आप सौ रुपये उधारी लेकर चल रहे हो तो दो, दो सौ रुपये, तो आप ये इमेजिन करो कि आप हंड्रेड परसेंट ऑफ जीडीपी इतना डेट हो सकता है फिस्कल, मतलब दो हज़ार अट्ठाईस तक की स्थिति है। तो ये एक तरीके से ज़रूरी है कि हम इसके प्रति स्टेप लें। अब जैसे हम एम करते हैं खर्चा करने के लिए, सपोज़ अगर हमारी कमाई हंड्रेड रुपीज़ है और इसकी कमाई, अ, हम कर रहे हैं मान लो जीडीपी के फॉर्म में, और इसके अलावा हंड्रेड परसेंट का हम डेट ले रहे हैं। अब इसमें एक्स्ट्रा बर्डन आपको क्या है कि आपको खर्चा और चीज़ों में करना है, इन्वेस्टमेंट करना है। जैसे हम एनर्जी ट्रांजिशन की तरफ जाना चाहते हैं, हम नॉन रिन्यूएबल एनर्जी से रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ जाना चाहते हैं, मतलब जैसे सोलर एनर्जी या विंड एनर्जी, इनकी तरफ हम जाना चाहते हैं। तो अगर आप इन एनर्जी की तरफ अपने आप को लेकर जाना चाहते हो तो उसके लिए भी बहुत खर्चा चलेगा। क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो आपके टारगेट्स हैं या जो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड आपके चैलेंजेस हैं उनको मीट करने के लिए आपके अडाप्टेशन, मिटिगेशंस या जो नेचुरल डिजास्टर्स फेस करने के लिए जो आपका खर्चा है, तो ये सब क्या है कि ये सब चैलेंजेस हैं, ये लॉन्ग टर्म चैलेंजेस हैं जो हमें मीट करना पड़ेगा। तो ये हम कैसे मीट करेंगे? हम जो कमाई कर रहे हैं या फिर जो हमने उधारी ले रखी है उसके माध्यम से ही हम उसको मीट कर सकते हैं, हम आ, मीट आ, कर आ, सकते हैं। तो यहाँ पे ये क्या है कि इसके लिए हमें एक अच्छी फाइनेंसिंग की ज़रूरत है, इसमें प्राइवेट सेक्टर के इन्वेस्टमेंट की भी ज़रूरत बन जाती है। गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट की जो बॉरोइंग है, कहा ही जाता है कि इससे अगर मान लो सरकार उधारी लेती है, अगर सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो ये जो बॉरोइंग है जो कि डेट का हिस्सा है, अगर सही तरीके से इस्तेमाल और सही इन्वेस्टमेंट किया जाए तो ये डेवलपमेंट में काफ़ी हेल्पफुल जो है वो हो सकती है। अगर मान लो कि डेट बहुत ज़्यादा ज़्यादा है तो ये क्या है, कहीं ना कहीं वी कैन से कि ये डेवलपमेंट को पीछे खींच सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा डेप्ट ले अगर आपके पास उधारी ले रखा है तो आप इतना इंटरेस्ट रेट आपको पे करना पड़ेगा कि वो इंटरेस्ट रेट में पैसा ज़्यादा चला जाएगा और ख़ुद जो दूसरी चीज़ों में पैसा खर्च होना चाहिए वो पैसा खर्च नहीं हो पाएगा, क्योंकि बॉरोइंग कॉस्ट आपकी बढ़ती जाएगी, इससे आपकी करेंसी भी डिवेल्युएट होगी, ग्रोथ भी अफेक्ट होगा। ये सारी चीज़ें हैं क्योंकि अगर आपकी उधारी बढ़ती जा रही है, जैसे अगर आपके पास पैसा सौ रुपये है और उस सौ रुपये में आप जो है आपको अस्सी रुपये इंटरेस्ट रेट ही पे करना पड़ रहा है तो आपके पास बीस रुपये ही बचेगा। बीस रुपये को अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर इन सब में तो हर जगह तो लगा नहीं पाओगे, तो ऐसी स्थिति में व्हाट विल हैपन, ऐसी स्थिति में जो बीस रुपये किसी तरीके से आप चलाओगे चीज़ों को, आप लॉन्ग टर्म जो भी चीज़ें उस पर खर्चा नहीं कर पाओगे अस्सी परसेंट, क्योंकि आप इंटर अस्सी रुपये तो आप इंटरेस्ट रेट पे कर रहे हो, तो इससे आपकी करेंसी भी थोड़ा नीचे जाएगी, ग्रोथ भी अफेक्ट होगा और धीरे धीरे जो बॉरोइंग कॉस्ट है दैट विल आल्सो इंक्रीज. तो ये एक चैलेंज है। तो यहाँ पे कहा गया कि खासतौर जैसे यूनाइटेड नेशन ने इस बात को बोला, जो कंट्रीज़ हैं ये एक बहुत ही स्थिति ऐसी फेस रहे, एक तरफ डेट है उसको मीट करना, दूसरी तरफ आपका लोगों को सर्व करना, सर्विंग पीपल, क्योंकि उधारी इतनी ज़्यादा, जैसे कई सरकारें आती हैं उधारी ले लेके खूब सारा मान लो बोल दिया कि हम ये फ्री देंगे, वो फ्री देंगे, हम ये लोन छोड़ देंगे, हम इस टाइप से, वो पैसा तो देना पड़ेगा ना, पैसा तो आप कहीं से लोगे, तो या तो इन जो आपने पैसा टैक्स कलेक्ट किया वहाँ से पैसा दो, या उधारी लिया वहाँ से पैसा दो। तो यहाँ पे क्या है कि उधारी इतनी ज़्यादा हो जाती है है कि instead of serving people debt को सर्व जो है वो किया जाता है। 3.3 बिलियन जो लोग हैं देश के अंदर, they spend more on interest payment than on education.
तो यहाँ पे आप देखो जो इंटरेस्ट पेमेंट है, दिस इंटरेस्ट पेमेंट की अगर हम बात करें तो interest payment is, uh, more in comparison to education और हेल्थ। एजुकेशन या हेल्थ से अगर कंपेयर किया जाए तो इंटरेस्ट पेमेंट जो है आपका ज़्यादा। So public debt has increased. Developing देशों में जो ये उधारी है, सरकारों के द्वारा जो उधारी ली जा रही है वो आपका इंक्रीज हो गया है। And this rise of debt, debt की अगर हम बात करें क्यों है, क्योंकि, अ, जो डेवलपमेंट फाइनेंसिंग नीड्स, बहुत सारी ऐसी ज़रूरतें पड़ रही हैं जिसके लिए पैसे की ज़रूरत है, कॉस्ट ऑफ लिविंग क्राइसिस है, क्लाइमेट चेंज है, इसके लिए आपको, अ, ट्रांजिशन और ट्रांसफॉर्मेशन करने की ज़रूरत है। और ये जो बर्डन है वो एक समान नहीं है डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्री, क्योंकि देखो डेवलप्ड जो देश है उनके पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज ऑलरेडी अवेलेबल हैं, तो हम उनको डेवलपिंग देश से कंपैरिजन नहीं कर सकते। Both have a different set of, uh, needs and resources and capacity to re-, uh, repay. तो डेवलप्ड देश के पास ज़्यादा आपके पास, uh, कैपेबिलिटी है in comparison to the developing. India के, uh, की बात अगर किया जाए तो सबसे बड़ा हमारा चैलेंज क्या होता है, credit, credit rating. Credit rating का मतलब क्या हुआ कि जैसे मान लो अगर हमने बहुत ज़्यादा उधारी ले रखी है, डेट बहुत ज़्यादा है, तो बड़ी-बड़ी जो कंपनी ना उसकी आपकी जो रेटिंग होती है उसको डाउन कर देंगी। आप ये समझना है कि जो इन्वेस्टमेंट कोई बाहर से आपके देश के अंदर करेगा वो इन्वेस्टमेंट बेसिकली, अ, जब वो करेगा तो उसमें वो क्रेडिट रेटिंग भी कंसीडर कर। जैसे अगर आप मूवी देखने जाते हो तो कोई मूवी में आप देखोगे सो 4 स्टार है 5 स्टार, तो उसी मूवी को देखने जाओ। किसी मूवी में 1 स्टार ही है तो नहीं कहोगे यार चलो ठीक है बाद में देख लेंगे, किसी फ्री प्लेटफॉर्म के अंदर देख लेंगे, भले वो मूवी अच्छी हो। इसी तरीके से जो रेटिंग्स होती हैं उस बेसिस में ही लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं। और उधारी अगर बहुत ज़्यादा है तो आपकी रेटिंग डाउन जाती है। ऑल्दो ये ज़रूर से कहा जाता है कि जो भी, अ, मेथड अपनाया जाता है उस मेथड पे कुछ चेंजेस किए जा सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल के लिए वो यही है कि भले आपका टैक्स कलेक्शन बहुत अच्छा रहे, लेकिन देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि, अ, like there is a possibility कि हाई डेट की वजह से आपकी क्रेडिट रेटिंग भी डाउन रहे। जैसे कई रिसर्च है, जैसे by Indian rating and research है, तो इसके कहा भी गया कि अगर मान लो टैक्स कलेक्शन है फिर भी आपको फिस्कल स्लिपेज देखने को मिल सकता है, मतलब जो भी आपका, अ, स्थिति है, आर्थिक स्थिति है, उसमें उतना स्टेबिलिटी नहीं रहेगी अभी है, क्योंकि वो स्टेब अगर आपने आर्थिक स्थिति उधारी के पैसे से ली है, डेट के माध्यम से आपका विजिबिलिटी दिख रही है और आपने लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल वे में चीज़ें खर्च नहीं की हैं, तो वो उतना समय तक चलेगा नहीं और ज़्यादा से ज़्यादा फिर आपको, अ, जो है, अ, खर्चा करना पड़ेगा एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम और सब्सिडीज़, इन्हीं सब चीज़ों में ज़्यादा से ज़्यादा खर्चा करोगे। तो मतलब एक तो उधारी भी जो ले रहे हो उसको भी हम इसमें खर्च कर रहे हैं, और जो हमारी कमाई हो रही है टैक्स कलेक्शन उसको भी हम एजुकेशन मतलब उसको भी हम एम्प्लॉयमेंट गारंटी स्कीम्स, जैसे मान लो मनरेगा में हमने खर्चा कर दिया, सब्सिडीज़ में खर्चा कर दिया, क्योंकि अगर मनरेगा जैसी स्कीम में भी अगर हम उसको किसी, अ, ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्च कर रहे हैं, जैसे जो काम, अ, किसी, अ, वैसी स्थिति में <clears throat> अगर हो जाए, जैसे मशीनरी के माध्यम से हो जाए, तो उसी काम को हम सौ लोग हज़ार लोगों के करवा रहे हैं, फिर उनको पैसे भी हम प्रोवाइड करेंगे, तो सरकार का तो पैसा वहाँ पे भी जा रहा है ना। ऑल्दो अगर एसेट क्रिएट हो रहा है ऐसी स्कीम्स के माध्यम से तब कोई, तब तो ठीक है, लेकिन अगर अब एसेट क्रिएट नहीं हो रहा है तो सरकार का खर्चा बढ़ता चला जाएगा। तो ये है, जैसे मान लो कि एक जगह पे एक गड्ढा खोदने के लिए पैसा दे दिया, अब वो गड्ढे को एक मशीन तुरंत खोद सकती है, बट हमने सौ लोग लगा रखे हैं क्योंकि हमको जॉब प्रोवाइड करनी है। तो ये एक चैलेंज टास्क है डेवलपिंग देश में, यही एक चैलेंज, ऐसा प्रॉब्लम डेवलप्ड देश को फेस नहीं करना पड़ता। तो जो भी आपके पास पैसा है उस पैसे को हम किसी तरीके से एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी क्रिएट करें या सब्सिडीज जनरेट करें, उन सब में हम खर्चा करने का प्रयास करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं उल्फा के रिलेटेड जो ये एग्रीमेंट है, इसके प्रोविजंस हम लोग डिस्कस कर लेंगे, इसमें पूरा दिया हुआ है बहुत अच्छे तरीके से। तो ये इंटरनल सिक्योरिटी का टॉपिक है और इसमें क्या है, पीस पैक्ट विथ उल्फा, उल्फा के साथ जो पीस पैक्ट सरकार का भी साइन हुआ, इसके ऊपर हमने एक आर्टिकल और भी देखा था जिसमें उल्फा का फॉर्मेशन किस तरीके से हुआ और ये सब हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। अब इसमें देख लेते हैं कि इसमें जो इसके प्रोविजंस दे रख, देख, दे रखा गया, तो जो भी अभी ये सेटलमेंट है इसमें जो उल्फा है, उल्फा ने ये एग्री किया है कि वो वायलेंस नहीं करेगा, सारे आर्म्स रख देगा, दूसरा जो भी कैंप्स है उसको वैकेट कर देगा और पूरा जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस है उसमें पार्टिसिपेट करेगा। तो it is like shift towards non violence और देश की जो इंटीग्रिटी है उसको वो रेस्पेक्ट करेगा, मतलब देश की जो इंटीग्रिटी है उसको रेस्पेक्ट करेगा। इसके बाद क्या है कि इनकी जो डिमांड है, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कहा कि टाइम बाउंड मैनर में जो भी डिमांड्स आउटफिट की उसको मीट किया जाएगा। आ, ये भी हाईलाइट किया गया, लगभग 1.5 लाख करोड़ का जो पैसा है वो इस पूरे रीजन के अंदर असम के उसमें इन्वेस्ट किया जाएगा, जिससे कि उस रीजन का विकास डेवलपमेंट आपका हो सके, ये भी कहा गया। फिर इनकी कुछ पॉलिटिकल डिमांड्स भी हैं, वो भी मीट करना, जैसे जो असम है उसकी टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को मीट करना, जो दूसरे जो स्टेट्स हैं उनके साथ जो बाउंड्री जो बाउंड्रीज डिस्प्यूट्स हैं, जैसे मान लो आसाम को के कुछ डिस्प्यूट्स हैं कुछ आसपास के जो स्टेट्स हैं उनके साथ, तो उसको रिजॉल्व करना, आसाम का जो रीजन है उसको प्रोवाइड करना, इसके लिए फिर डिलिमिटेशंस करना, डिलिमिटेशन मतलब कॉन्स्टिट्यूंसी, उसके लिए भी इन्होंने कुछ डिमांड रखी है। कॉन्स्टिट्यूएंसीज का जो डिवीज़न है जिसमें इलेक्शंस होते हैं जिसके बेसिस में, तो उसमें कुछ ऐसा करना कि ख़ास तौर से जो लोग हैं उनका बेनिफिट हो सके, जो आसाम के लोग हैं और जो इनकी डिमांड है उसके कंटेक्स्ट के अंदर, तो मैक्सिमम रिप्रेजेंटेशन इंडिजिनस कम्युनिटी को मिल सके, ऐसा इंश्योर करना। क्योंकि देखो क्या हुआ था 1972 के बाद से जब वॉर हुई थी और बांग्लादेश अलग हुआ और उसका बहुत ज़्यादा माइग्रेशन हुआ, इलीगल माइग्रेशन आसाम को बहुत फेस करना पड़ता है, और इसी को मीट करने के लिए कई ऐसी जो आप कह सकते हैं इंसर्जेंट ग्रुप का गठन भी किया गया। तो जो इंडिजिनस लोग हैं, वहाँ के लोग हैं, उनका से हायर हो, उनका रिप्रेजेंटेशन हायर हो, इसकी भी डिमांड इनके द्वारा जो है रखी गई है। फिर इसमें यह भी कहा गया कि जैसे फॉर एग्जांपल इसमें एक चीज़ ये भी आपका हाईलाइट किया गया है कि stop people of one constituency from being registered in other, मतलब एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में लोग हैं तो उनको दूसरे कॉन्स्टिट्यूएंसी में वो रजिस्टर आपका नहीं कर कर सकते। नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स को प्रिपेयर करना ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स को हमें प्रिपेयर करना, उसमें जो भी हमारे देश के सिटीजन्स हैं जो देश के अंदर रह रहे हैं तो उसका पूरा डेटा जो है वो प्रॉपर तरीके से होना चाहिए और वो अपडेटेड होना चाहिए, किसी भी प्रकार का उसमें कोई एरर ना हो, ऐसा इंश्योर करना। तो ये सारी जो डिमांड्स हैं उल्फा के द्वारा रखी गई। नेक्स्ट देखते हैं, why is upskilling necessary for rural youth. अगर आप चैनल देख रहे हैं, सेशन देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें, सेशन को लाइक जरूर से करें और फाइव एम सीरीज़ को मिस नहीं करना है। एडवांस करंट अफेयर्स की जो सीरीज़ है उसको मिस नहीं करना है। So why is upskilling necessary for the rural youth. अब इसमें देखो हमारे काम का कुछ पॉइंट्स हैं, उसको देख लेते हैं। जैसे देखो एक जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पहली चीज़ तो ये देखो कि ये टॉपिक हमारे लिए इंपॉर्टेंट कैसे बन जाता है कि इकोनॉमी का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है अंडर एम्प्लॉयमेंट कंसिडरेशन, एम्प्लॉयमेंट के लिए। और देखो इसमें मेजर अगर हम देखें तो हमारे पास मेजर कंटेक्स्ट में अगर देखा जाए तो एक तरफ तो आपके पास अर्बन एरियाज़ आ जाते हैं और एक तरफ आपके पास रूरल एरियाज़ आ जाते हैं। अब होता क्या है कि अगर यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं तो मैक्सिमम लोग माइग्रेट कर रहे हैं। किधर माइग्रेट कर रहे हैं? They are they are basically migrating towards what we call it as urban areas. Urban areas की तरफ आपका वो माइग्रेट कंटिन्यूसली उनको वो माइग्रेट कर रहे हैं रूरल एरियाज। अर्बन एरियाज को, को ग्रोथ इंजन भी बोला जाता है। They are also considered to be the growth engine. More than sixty percent contribution GDP में अर्बन एरियाज से ही होता है। तो मतलब यहाँ रूरल एरियाज में आपके पास क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं? एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। बट अगर आप नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर में जॉब्स क्रिएट करना चाहते हो, ठीक है, सपोज नॉन एग्रीकल्चर सेक्टर में अगर हम जॉब को क्रिएट करना चाहते हैं हैं तो वहाँ पे आपके पास एक तो स्किल भी चाहिए और दूसरी आपको अपॉर्चुनिटीज़ भी क्रिएट करनी पड़ेंगी। और अगर अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करनी है तो उसके लिए हमें रूरल यूथ को अपस्किल भी करना पड़ेगा, जो स्किल है वो भी हमें प्रोवाइड करनी पड़ेगी, तभी ये जो माइग्रेशन है इस माइग्रेशन को रोका जा सकता है। क्योंकि जितना अधिक माइग्रेशन होगा तो अर्बन एरियाज़ में उतना अधिक इश्यूज और आएंगे। जैसे लोग ज़्यादा से ज़्यादा होंगे तो पानी की प्रॉब्लम, रहने की प्रॉब्लम, क्राइम देखने को मिलेगा, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं हैं क्योंकि सब अर्बन एरियाज़ में शिफ्ट होना चाह रहे हैं। तो ये, और फिर रूरल एरियाज़ पे कोई ध्यान नहीं देगा, तो ये ये हमें देखना ज़रूरी है। इसके लिए हमें रूरल यूथ को अपस्किल करना बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। So this migration, how to control the migration, ये बहुत मैटर करता है। तो माइग्रेशन कंट्रोल करने के लिए ज़रूरी है कि एक मीनिंगफुल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद ट्रेनिंग प्रोवाइड करना स्टूडेंट्स को जो कि रूरल एरिया <clears throat> के लिए इंपॉर्टेंट हो।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। एंड अभी कहा गया कि जो करंट एजुकेशनल लैंडस्केप है रूरल इंडिया के अंदर देखा जाए, it is interspersed with industrial training institute to upskill rural population. तो जो करंट वोकेशनल एजुकेशन लैंडस्केप है रूरल इंडिया का, तो उसको like industrial training institute to upskill rural, rural population and with little to no placement opportunities. तो मतलब अभी अगर अभी जो वोकेशनल एजुकेशन प्रोवाइड भी किया जा रहा है तो वहाँ पे भले हम अपस्किल का प्रयास भी करें, बट उसमें अभी जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है, जो प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़, उसकी अपनी लिमिटेशंस देखने को मिल रही है। सो टेक्निकल और लाइफ स्किल्स हमें प्रोवाइड करने पड़ेंगे, तभी जो यूथ है रूरल एरियाज़ में उसको हम एम्पावर कर सकते हैं। मतलब टेक्निकल मतलब किसी इंडस्ट्री में जो टेक्निकल जॉब रिक्वायरमेंट है उस प्रकार का स्किल प्रोवाइड करना, आ, ये है। अब जैसे इसमें इन्होंने एग्जांपल मैक्सिको का टेली स्कूल और भूटान का एग्जांपल दिया हुआ है कि जो ज़रूरत है, जैसे मान लो इंडस्ट्रीज़ को एक्स वाई जेड की ज़रूरत है तो उसी प्रकार का करिकुलम होना चाहिए। सेम चीज़ चाइना के अंदर भी फॉलो किया गया, जैसे tele school provide lesson on subject matter as well as values, values to value based secondary education for remote areas जहाँ पे सेकेंडरी स्कूल्स अवेलेबल नहीं। तो ये टेली स्कूल है, मतलब आप टेली कम्युनिकेशन या आप कह सकते हैं डिजिटल uh, तरीके से uh, उन एजुकेशन सिस्टम या वैल्यू सिस्टम को प्रोवाइड करो जो जनरली प्रोवाइड नहीं होता। तो इससे फ़ायदा क्या होगा कि ख़ासतौर से जो स्किल्स हैं वो स्किल्स हम उनको ट्रांसफ़र कर पाएंगे। At the same point of time they can also work और लर्न टू वर्क, जो कि हेल्प करेगा जब वो किसी इंडस्ट्री में एंटर कर सकते। तो ऐसा कुछ प्रयास जैसे मैक्सिको के टेली स्कूल प्रोग्राम और भूटान के वेलबींग इन्फ्यूज्ड जो करिकुलम है उसके माध्यम से किया गया है। मतलब करिकुलम यहाँ पे चेंज करना ज़रूरी है, इंडस्ट्री की जो नीड है उसके अकॉर्डिंग ही हम जो चेंजेस हैं वो कर सकते हैं, हैं अपने करिकुलम में, जिससे कि जो भी, जो भी करिकुलम हो वो इंडस्ट्री के नीड के अकॉर्डिंग भी हो और उसी प्रकार की स्किल भी यूथ को प्रोवाइड की जा सके। और इससे फिर लोकल इकोनॉमी को भी बेनिफिट होगा लोगों का। जैसे अब मान लो स्किल है रूरल एरियाज़ में जो अपॉर्चुनिटी उस प्रकार की स्किल है वहाँ पे वो फिर एक इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करते हैं, दूसरों को भी जॉब जो है वो मिल सकती है। So closer to home organisation जैसे N I F T foundation, Pratham institute, ये काम कर रहे हैं रूरल एरियाज़ में, जिससे कि जो यूथ है उसकी अपस्किलिंग की जा सके, मतलब उसकी स्किल को इम्प्रूव किया जा सके। इस एरिया में कार्य जो है वो आपका किया जा रहा है, ये एक प्रयास किया जा सकता है। तो यहाँ पे हाइब्रिड लाइफ स्किलिंग प्रोग्राम्स जो है, हाइब्रिड लाइफ स्किलिंग मतलब हो गया एक तरफ तो आपको टेक्निकल भी जो स्किल है वो प्रोवाइड की जा रही है और एक लाइफ स्किल है जो जीवन के जैसे मेंटल हेल्थ को भी ध्यान रखना और हैप्पीनेस कैसे मेंटेन रखना और भी जो अपने लाइफ को सस्टेन करने के लिए स्किल की ज़रूरत होती है, तो वो, वो दोनों को मिला के एक हाइब्रिड लाइफ स्किलिंग प्रोग्राम की तरफ प्रोसीड करना। और इसमें N I I T collaborate UNICEF के साथ भी वो कोलैबोरेट किया है और एक सेल्फ लर्निंग प्लेटफॉर्म डेवलप करना, जिसमें हम कह सकते हैं कि इंडस्ट्री स्पेसिफिक स्किल भी डेवलप कर की जा रही है और जो लाइफ स्किल है उस लाइफ स्किल को भी डेवलप किया जा सकता है। तो ये एक अप्रोच फॉलो करना पड़ेगा। अब जैसे for example rural population skills जो हम जनरेट कर सकते हैं, एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन, जैसे एग्रीकल्चर में जो मशीनरीज यूज़ होती हैं, अब ऐसा नहीं है कि वही पुराने टाइम का जो एग्रीकल्चर उसी तरीके से हम करें, नई नई मशीनरीज हैं, उनको रन करना, उनका रख रखाव, रिपेयर, कोल्ड स्टोरेज, बहुत सारे ऐसे एरियाज आ जाते हैं जहाँ पे नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं। पॉल्यूशन को मॉनिटर करना, डिजिटल टेक्नोलॉजीज़ को का इस्तेमाल करना वाया ई लर्निंग, ये है। तो ये सब यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो सकती हैं। और ये अगर रूरल एरियाज़ में जहाँ पे हमारा पैंसठ से सत्तर परसेंट पॉपुलेशन, अगर वहाँ पे रूरल एरियाज़ में इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ जनरेट होंगी तो वो हमारे लिए काफ़ी बेनिफिट हो सकती हैं, ओवरऑल हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। तो ये फोकस करना ज़रूरी हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे आप देखोगे साइंस का स्पेशल जो पेज पब्लिश होता है the hindu के अंदर, उसका बहुत अच्छा ये सारे के सारे मिशन एक साथ दिए हुए हैं 2024 के लिए, तो इसको आप लोग साइंस टेक के अंदर नोट कर लेना, ठीक है। अगेन मेंटरशिप प्रोग्राम 10 तारीख से शुरू होगा और जिन्हों जिन्होंने मेल अभी तक नहीं किया है वो सब मेल करें, ठीक है। अभी जानकारी मैं आपको दे दूंगा। और 24 की जो तैयारी करें कर रहे हैं सिर्फ उन्हीं को ज्वाइन करना है मेंटरशिप प्रोग्राम का, जो प्रीलिम्स मेंटरशिप प्रोग्राम है, और किसी को नहीं करना है। आपके लिए फिर बाद में वी विल डिसाइड, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट आप कह सकते हैं कि ये प्रोग्राम है जिसमें हम लोग प्रीलिम्स स्पेसिफिक पढ़ाई करेंगे और उससे रिलेटेड जानकारी मैं आपको सेशन के एंड में प्रोवाइड करूंगा। एग्रीकल्चर का जो ऑप्शनल है वो भी कल से स्टार्ट हो जाएगा, तो उसकी भी डिटेल मैं आपको सेशन के एंड में दे दूंगा। बट ये दोनों चीज़ों को मिस नहीं करना, मिस नहीं करना है। एग्रीकल्चर ऑप्शनल चाहे आप तैयारी कर रहे हैं 25 की या 26 की, तो उसको आप कंप्लीट कर सकते हैं। इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का रास्ता भी आपके लिए ओपन हो जाएगा। तो उसमें जो जानकारी मैं दूंगा कि कौन सा ज्वाइन करना, उसमें दो कोर्स एक्टिव है। चलो यहाँ पे देखते हैं। देखो कई मिशंस के नाम इसमें दे रखा है। एक तो यूरोपा क्लिपर करके एक मिशन है, ये किसके द्वारा लॉन्च्ड है? नासा के द्वारा है। और जुपिटर का जो मून है यूरोपा, उसको ये एक्सप्लोर करेगा। ये जो यूरोपा है, जो अगर बात करें जुपिटर के मून की, ये स्मॉल है अर्थ के मून से, अर्थ के मून से ये कंपेरेटिवली स्मॉल है। तो यूरोपा की जो साइज़ है वो हमारे जो मतलब जो चांद जिसे हम कहते हैं उससे ये छोटा है। इसके जो यूरोपा है उसके नीचे आइसी सेल प्रेजेंट्स हैं जिसमें पानी हो सकता है, सॉल्ट वाटर ओशन हो सकता है। तो इसमें पॉसिबिलिटी है कि अगर सॉल्ट वाटर ओशन है तो it can facilitate extra terrestrial life, मतलब हम, जो लाइफ हमारे पृथ्वी के अलावा जो है वहाँ प्रेजेंट हो सकती है। कमेंट सेक्शन में बताओ what is Goldie Goldilocks zone, ये बताओ what do you mean by Goldilocks zone, क्या होता है गोल्डीलॉक जोन। नेक्स्ट जो है वो है आर्टेमिस टू। आर्टेमिस जो प्रोग्राम है ये आ, नाम रखा गया था Apollo twin sister Greek mythology के माध्यम से, जो मतलब जैसे हमारे यहाँ पे भी कई हम मानते हैं गॉड को, इसी तरीके से ग्रीक मैथोलॉजी में जो अपोलो हैं उनके ट्विन सिस्टर उन्हीं के नाम पे आर्टेमिस प्रोग्राम नाम रखा गया है। और ये नासा का ही है। ये पहले like it will send humans to the moon for the first time, पहली बार ह्यूमंस को सेंड किया जाएगा।
इसमें फर्स्ट वुमेन और first person of the colour इनको सेंड किया जाएगा। कलर का मतलब जैसे जनरली जो वाइट पीपल है उनको सेंड किया गया है अभी तक। Artemis will also include plan for long term sustained presence. जैसे ये प्रोग्राम है इसके माध्यम से ये चेक किया जाएगा कि अच्छा क्या चैलेंजेस हैं, उस तरीके से फिर इवन मून के बियॉन्ड भी ह्यूमंस को ट्रांसफ़र किया जाता है, किया जा सकता है कि नहीं, या ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है, उस चीज़ पर काम किया जाएगा। आर्टेमिस टू जो है <clears throat> it's a first step in this plan. इसमें लाइक फोर एस्ट्रोनॉट जो हैं उनको दस दिन के मिशन में सेंड किया जाएगा। फिर उसके बाद लाइक अभी जो uncrewed capsule into orbit around moon in late 2022 के अंदर ये है, तो ये मिशन थोड़ा डिले भी हुआ था बिकॉज ऑफ कोरोना की वजह से अगर हम बात करें तो। Artemis two it will put astronaut into the orbit around the moon. Orbit का मतलब जैसे मून के चारों तरफ ऐसे चक्कर लगाना, तो और करंटली ये नवंबर 2024 तक जो है लॉन्च किया जाएगा। फिर एक आपके पास वाइपर मिशन करके है जो कि वाटर सर्च करेगा मून के अंदर। तो ये Viper volatile investigating polar exploration rover, rover का मतलब होता है कि वो जो मिशन है उसे एक रोबोट से निकलेगा और रोबोट निकल के धीरे धीरे जो है वो सैंपल्स कलेक्ट करेगा, जो मतलब ज़मीन पे ऐसे मून के पहुंच कर सैंपल कलेक्ट करेगा। तो it's a robot size golf cart. NASA जो पानी मौजूद है मून के साउथ पोल, मतलब खासतौर से मून का जो साउथ पोल है उसको एक्सप्लोर किया जाएगा। और ये जो रोबोटिक मिशन है इसके माध्यम से जो वोलाटाइल्स हैं, वोलाटाइल्स मतलब ऐसे मॉलिक्यूल्स जो प्रेजेंट होते हैं, मॉलिक्यूल्स जो धीरे धीरे वेपराइज हो, जैसे वाटर है या कार्बन डाइऑक्साइड है, तो धीरे धीरे मतलब ऊपर वेपर वेपर के फॉर्म में ऊपर चले जाते हैं। तो उनको ये देखेगा, उनको एक्सप्लोर करेगा। एंड फिर ये क्या है कि फिर ह्यूमन के लिए कोई रिसोर्स तो नहीं है, जैसे मान लो मून में हीलियम बहुत प्रेजेंट है, तो हीलियम इस तरीके का प्रेजेंट कि हमारे आगे की चालीस सा चालीस हज़ार साल तक की जो एनर्जी नीड है वो हीलियम के माध्यम से मीट हो सकती है। सो, ऐसे कोई और रिसोर्स तो नहीं है, तो उस चीज़ को एक्सप्लोर करना। So this Viper robot will rely on battery, heat pipes, radiators, इनके इस्तेमाल किया जाएगा। लगभग हंड्रेड डे का ये मिशन है। फिर आपका लूनर ट्रेन ट्रेल ब्रेजर या प्राइम वन करके मिशन है। तो ये ये एक small low cost planetary mission है, इसे सिम्प्लेक्स, इस पर खर्चा भी नासा ने अभी किया है, जिसका मतलब है small innovative mission for planetary exploration. अब एंड ये मिशन छोटा मिशन है, एम क्या है कि कॉस्ट को भी सेव करना। अब ये क्या है कि this mission save cost by tagging along on on another launches as what is called ride share और सेकेंडरी पेलोड। मतलब कोई मिशन है उसी के साथ जोड़ दिया जाए, है ना, दूसरे मिशन को जोड़ दिया जाए। इसी तरीके से लूनर ट्रेल ब्लेजर को भी ऐसे जोड़ा जा सकता है, मतलब इसको डेवलप किया, किया गया इस प्रकार से किया गया है कि आ, दूसरे लॉन्च के साथ इसको टैग किया जा सकता है, जोड़ा जा सकता है। जैसे होता है ना कि जैसे राइड शेयर होता है कि आप बाइक आ रही है, उस बाइक में आपने बुक किया और आप भी बैठ के चले गए, तो आपके खर्चा कम लगेगा, इसी तरीके से। तो ये लूनर ट्रेल ब्लेजर का है। लाइक वाइपर ट्रेल ब्लेजर जो है, जो लूनर ट्रेल ब्लेजर है, ये भी पानी को मून में पानी है कि नहीं इसको देखना।
Viper will land on moon surface, moon surface में लैंड करेगा, स्टडी करेगा स्पेसिफिक एरिया साउथ पोल के अंदर। फिर जो लूनर ट्रेल ब्लेजर है it will also orbit the moon, moon के चक्कर लगाना, टेम्परेचर को मेजर करना सरफेस ऑफ द सरफेस, फिर मैप जो वाटर मॉलिक्यूल प्रेजेंट है उनके मैप करना, कहाँ कितना प्रेजेंट है उसको देखना। फिर ये प्राइम वन एक पेलोड साथ में रहेगा, वो मून पे ऐसा ड्रिलिंग करेगा एंड देखना कि लाइक जो भी चीज़ें ड्रिलिंग करके सैंपल देखना। It is it's a test run for the kind of drill that Viper will use, है ना। तो यहाँ पे प्राइम वन का यूज़ करके कि ड्रिलिंग करना, फिर ड्रिलिंग करके फिर वाइपर जो मिशन है वो किस तरीके से, मतलब मान लो एक बार ड्रिल किया, कुछ चैलेंजेस आए तो कैसे इंस्ट्रूमेंट में चेंजेस करने चाहिए, इस चीज़ को भी चेक किया जाएगा। So its launch date will likely depends on कि आ, मतलब दूसरे जो है मिशंस हैं उनका लॉन्च डेट का, उस बेसिस पे आ, इसका भी लॉन्च आपका किया जाएगा। फिर आपका जाक्सा मार्शियन मून में एक्सप्लोरेशन है। JAXA it will be by the by the it will be by Japan. फिर ये फोबोस और डिमोस जो मार्स के मून हैं इनको, इन पर ये जाएगा, इनको स्टडी करेगा। ये भी रोबोटिक मिशन है in development called Martian moon exploration और एम एम एक्स भी इसे कहा जाएगा। सितंबर 2024 में ये प्लान है। मार्स के मून जो डिफरेंट मून्स हैं मार्स के, उसको ये ओरिजिन है उसके, उसको कैसे कब कैसे ओरिजिन हुआ इसको स्टडी करेगा। अब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे कई चीज़ें हैं, जैसे फोबोस और डिमोस की अगर हम बात करें कि ये क्या, ये एस्टेरॉयड, एस्टेरॉयड का मतलब किसी बड़े प्लैनेट से टूटे हुए जो टुकड़े हैं वो हैं पत्थर, वो एस्टेरॉयड जनरली होते हैं। तो क्या ये फॉर्मर एस्टेरॉयड्स हैं that Mars captured into orbit with its gravity, मतलब कोई दूसरा एस्टेरॉयड्स हों और under the force of gravity Mars के पास या मार्स के चारों तरफ ही चक्कर लगा रहे हैं, तो इस चीज़ को स्टडी करना मार्स से रिलेटेड, तो ये भी चीज़ जो है आ, देखा जाएगा, इस पर भी थोड़ा सा नज़र आपकी रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे मार्स के मून्स को जो फोबोस और इनको स्टडी किया जाएगा, ठीक है। फोबोस और डायमोस मार्स के जो मून है इनको स्टडी जाक्सा मिशन के अंदर किया जाएगा। फिर ईएसए का, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का Hera मिशन करके है। अब ये क्या है कि agency to return to Didymos Dimorphos asteroid system, ये एस्टेरॉइड्स जो है इस पर दोबारा, जैसे नासा का एक डार्ट मिशन था 2022 में, तो इसको भेजा गया था और इस मिशन के माध्यम से कई चीज़ें चेक की गई थी। जैसे डार्ट ने हिट किया था डायमॉर्फोस को इतने फोर्स से, जिससे कि जैसे मान लो कि जैसे फॉर एग्जांपल जनरली क्या है कि सपोज़ ये आपका है अब और कोई ऑर्बिट है, सपोज़ कोई ऑर्बिट में मूव कर रहा है ऐसे, अब ये करके इस रीजन में हिट कर सकता, तो यहाँ पे मान लो एक ये है, तो डार्ट ने इसको ऐसे हिट किया, हिट करने के बाद इसने अपना कोर्स चेंज कर दिया। अब ये इसलिए किया गया डार्ट जो नासा का मिशन, एक तो ये है कि चलो एस्टेरॉयड को एक्सप्लोर करना हो तो ठीक है, लेकिन मान लो कोई ऐसा बड़ा एस्टेरॉयड अर्थ के क्लोज आए तो क्या हम उसके मूवमेंट को थोड़ा शिफ्ट कर सकते हैं कि नहीं, जिससे कि अर्थ को हिट ना करे। तो ये डार्ट मिशन के तहत ये स्टडी आपकी की गई थी। तो ये जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी का Hera मिशन है वो भी दोबारा से डिडिमोस और डायमॉर्फोस जो एस्टेरॉयड सिस्टम है दोबारा से यहाँ करके स्टडी जो है ये आपका करेगा, ठीक है। तो ये इसे हम काइनेटिक इम्पैक्ट टेक्निक भी बोलते हैं। काइनेटिक इम्पैक्ट टेक्निक मतलब एक जो है मिशन है वो टकराया डायमॉर्फोस से और इससे उसका जो घूमने की पोजीशनिंग है वो आपकी चेंज हो गई। तो इससे फ्यूचर में अर्थ के साथ कोई एस्टेरॉयड ना टकराए, इस पर और ज़्यादा थोड़ा जानकारी हमारी बढ़ पाएगी, ठीक है। चलो क्वेश्चन देख लो। Fiscal consolidation without debt management will not contribute to development. दस नंबर का क्वेश्चन, इसको आप लोग जरूर से लिखें और कोई क्वेरी है तो इस नंबर पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं बता देता हूँ एग्रीकल्चर ऑप्शनल आपका कल से स्टार्ट होगा, आज ट्वेंटी परसेंट इसमें ऑफ रहेगा, ठीक है। तो आज लास्ट डे है आपको ज्वाइन करने का। एग्रीकल्चर ऑप्शनल के ट्वेंटी एट क्लासेस ऑलरेडी है। तो देखो ये वाला क्लास जो आपको दिखेगा ना, जिसका प्राइस ये देख रहे हो लेस देन एट थाउजेंड में दोनों पेपर कवर्ड है आपका, टोटल थ्री मंथ वाला प्रोग्राम ले लेना, ठीक है। तो कंप्लीट एग्रीकल्चर ऑप्शनल है, ट्वेंटी परसेंट इसमें ऑफ भी आपको मिल जाएगा। फिर उसके बाद UPSC prelims advance current affair के टेस्ट सीरीज जिसमें टोटल पचास टेस्ट हैं, तो इसमें भी आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ अवेलेबल रहेगा। और ये मेंटरशिप प्रोग्राम आप लोग ज़रूर से ज्वाइन करना है। इसमें देखो दस तारीख से आपका पहला क्लास है, इसमें मैं आपको टारगेट पहले तो पूरा गाइडलाइन दूंगा, टारगेट आपको मिलेगा, सैटरडे को रिव्यू होगा, ठीक है। और इसमें आपको एक सिंगल सोर्स पर हम लोग मूव करेंगे, प्रोसीड करेंगे, जिसमें आप लोग को पढ़ना, आप मुझसे भी इंटरेक्ट कर सकते हो और किस किताब से क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, कोई डाउट है वो सब कुछ इसमें कवर्ड रहेगा। जैसे prelims tricks practice, static book reading, weekly target review, C D S C A P F question paper, individual prescription, सब कुछ आपका रहेगा। तो वही लोग जो दो हज़ार चौबीस की तैयारी कर रहे हैं उन्हीं को इस मेंटरशिप प्रोग्राम को ज्वाइन करना है, ठीक है। और आपको मुझे मेल करना है, इसमें ये सारी जानकारी मुझे इस पर मेल करना है, इस मेल आईडी पे आप देख सकते हो, ठीक है। तो खासतौर से ये दो पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर इसके बाद ये आप इस Telegram Channel पे इस सेशन का पीडीएफ आपको मिल जाएगा और भी अगर कोई जानकारी आपको चाहिए तो इस, इसमें आपको अवेलेबल रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर, आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, thank you.